बीती रात भर जिले भर में रुक रुक कर हलकी भुदावादी होती रही मंगलवार को सुबह आसमान पर घने बादल चाय रहे हैं चारो तरफ घना कोहरा चाया हुआ है जिसकी वज़े से सुबह के साढ़े नौ बजने के बाद भी विजिबिलिटी कम हो गई है पास के वाहन भी ठीक से दिखाई नहीं दे रहे हैं इन हालातों में वाहन चालक बेहधी में रफ्तार में अपने वाहनों को लाते ले जाते दिख रहे हैं रात के समय हुई बुदावादी की वज़े से जिले में सर्दी का असर फिर से बढ़ गया है सुबह से सर्दी लोगों की परिश से सर्दी कम होने से राहत महसूस कर रहे थे लेकिन मंगलवार को सुबै से ही सीत लहर चलने लग गई आसमान पर बादल च्छाय हुए हैं असा लग रहा है मानुगने कोहरे ने पुरे सहर को अपने आग गोश में ले लिया हो सर्दी बढ़ने की वज़े से पसुपक्षी भी परिशानी महसूस करने लगे हैं इन दिनों सर्दी की फसल खेतों में पक कर कटने की तैयारी में हैं कई इलाकों में तो किसान सर्दी की फसल को काटने भी लग गया है इन हारातों में रात के समय हुई बुदाबादी और सुबै से आसमान पर चाय घने बादलों ने किसानो केदार का कहना है कि बुंदाबादी के बाद आसमान पर घने बादर चाये देखकर मन विचलित हो उठा है अगर बारिश या ओला गिरे तो फसले चोपट हो जाएंगी भगवान से प्रात्ना कर रहे हैं